Hello everyone, welcome back to my YouTube channel The French Hub. In today's video we'll start with the chapter number 10 of Mon Passeport Zero. तो ये जो हमारा चैप्टर है chapter number ten it is so ये हमारा चैप्टर है Présentez-vous means you have to present yourself ठीक है? तो जैसे कि आप लोग बचपन से सीखते आ रहे हो जब से आपने इंग्लिश लैंग्वेज सी, सीखना शुरू करा है बचपन से तो आपने देखा होगा स्टार्टिंग में आपने अपनी ए बी सी डी ये बिल्डअप करे फिर then you started by learning few words फिर आपने सेंटेंस फॉर्मेशन शुरू करी फिर आपने माई सेल्फ सीखा। So all these things we all have done when we were in younger classes ठीक है? मोर लाइक प्राइमरी स्कूल में जब हम थे, ठीक है? किंडर गार्डन सॉर्ट ऑफ उनमें जब हम थे तो हमने all these things we have already done so अब जो हमारी बारी आती है इसको हम कंटिन्यू करेंगे the same process in French ठीक है? तो सबसे पहले when we are starting to present our self हमारे पास इस चैप्टर के अंदर दे रखा है कार्ड d'identité जो आपका आइडेंटिटी कार्ड होता है आईडी कार्ड होता है ना स्कूल में सबके पास होता है एक एक आईडी कार्ड तो वैसे यहाँ पर एक आपको पिक्टोरल फॉर्म में एक टाइप ऑफ फॉर्मेट उसका आप लोगों को दे रखा है। सो कार्ड आइडेंटिटी में सबसे पहले होता है हमारा nom which is name prénom होता है हमारा प्री नेम अब जब नेम हमारा आ गया तब जैसे कि अगर मैं कहूँ my name is Anjali वैसे है नहीं मेरा नाम Anjali I am just taking example Anjali है मेरा नाम मैं कहती हूँ let it just consider it तो एंड सेकेंडली मैं कहती हूँ my surname is Sharma तो मैं कहती हूँ Anjali Sharma is my whole name so है नहीं वैसे ये तो सीरियस मत लेना just that's just an example तो यहाँ पर अगर मैं सिंपली नेम कहूँ तब तो मेरा सिंपल नेम हो जाएगा अंजलि। बट अगर मैं प्री नेम की बात करूँ तब वो हमारा हो जाएगा अंजलि। एंड जो हमारा नेम है वो हमारा सेकंड वाला नेम जो हमारा सर नेम होता है वो बन जाएगा। तो वैसे ही नोम मीन्स जो आपका सेकंड नेम है and prénom means your first name so Marie Vincent का आइडेंटिटी कार्ड है ये एंड उसका फ़र्स्ट नेम is मारी तो हमने उसको प्रेनोम में जो है पुट कर दिया and Vincent is her surname तो हमने उसको नॉम में पुट कर दिया। थर्ड चीज़ हमारे पास इस आइडेंटिटी कार्ड में दे रखी है it is the address तो उसका एड्रेस दे रखा है thirty two Rue de Col means school की जो स्ट्रीट है स्कूल जाने वाली जो स्ट्रीट है वहाँ पर पेरिस ठीक है so this is our address date de naissance means date of birth जो आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है हमारी की वो यहाँ पर मेंशन है। फिर numéro de téléphone nombre de téléphone means telephone number is given over here then the electronic address mean जो हमारा ईमेल एड्रेस होता है वो हमारे पास यहाँ पर दे रखा है, ठीक है? तो ये तो हमारा रिप्रेजेंटेशन हो गया इंट्रोडक्शन काइंड ऑफ हमने मारी का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पढ़ लिया थ्रू दिस आइडेंटिटी कार्ड अब एक चीज़ हमने uh, सीखी है जब हम इंग्लिश करते थे, that was myself. Myself नाम की भी हमने चीज़ सीखी थी, तो वो यहाँ पर दे रखी है। सबसे पहले हमारे पास दे रखा है मारी विंसेंट का ही हमारे पास एग्जाम्पल दे रखा है। तो तीन सेंटेंस उसने यूज़ करे हैं अपने आप को एक्सप्लेन करने के लिए। The same three sentences you also have to use and present yourself in French. ठीक है, आप लोग भी ट्राई करना एंड सेम वोकेबलरी आप लोग यूज़ कर सकते हो जो इसने यूज़ करी है। It says je m'appelle Marie Vincent means my name is Marie Vincent. तो जैसे कि ये मैंने आप लोगों को अपना एग्जाम्पल दिया था, suppose my name is Anjali Sharma, तो मैं कहूँगी je m'appelle Anjali Sharma. ठीक है, तो ऐसे ही आप लोग भी अपना अपना इंट्रोडक्शन बनाइएगा। J'habite à Paris means I live in Paris. जो मारी विंसेंट है she lives in Paris. अगर मैं अपनी बात करती हूँ, मुझे अपने आप को एक्सप्लेन करना है मैं कहाँ पर रहती हूँ, तो मैं कहूँगी j'habite à Delhi, Haryana, Punjab, whatever state you are living in. ठीक है। J'ai neuf ans means I am nine years old. अगर मैं कहती हूँ, मैं सपोज़ करती हूँ मैं दो साल की हूँ, वैसे <laughs> ज़्यादा सीरियस मत लेना इसको, तो मैं कहती हूँ मैं दो साल की हूँ, तो उसके लिए आप लोगों को नंबर्स तो सबसे पहली चीज़ पता होनी चाहिए। ठीक है, टू को हम फ्रेंच में कहते हैं द, तो मैं कहूँगी j'ai, j'ai as it is, यहाँ पर नफ की जगह आ जाएगा द एंड फिर ans as it is. J'ai deux ans means I am two years old. I hope ये जो चीज़ है यह तो आप लोगों को समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट हमारे पास कुछ इंट्रोडक्शन, कुछ दो, एक लड़का दे रखा है, एक लड़की दे रखी है, both are friends, they are talking to each other. नई नई बात चालू हुई है इनके बीच में, तो एक दूसरे की एज पूछ रहे हैं वो। सबसे पहले लड़का पूछता है où habites-tu means where do you live. So आप लोग जब भी वीडियोस देखते हो यूट्यूब पर से, सो इट्स रियली इंपॉर्टेंट कि आप लोग अपने साथ पेंसिल रखो, पेन रखो, अपनी बुक रखो, सो that जो भी आप लोग जिस भी इंस्ट्रक्टर से आप लोग पढ़ने लग रहे हो उसके साथ साथ आप पॉइंट्स जो है नोट डाउन करते रहो। बिकॉज एक बार माइंड में आप, आप जब भी बुक खोलोगे आपके माइंड में वो फिक्स हो जाएगा कि हाँ इस वर्ड का ये मीनिंग है, तो साथ साथ में पॉइंट्स एंड वर्ड मीनिंग्स जो है लिखते जाया करो। जैसे कि où habites-tu का meaning where do you live, तो साइड में यहाँ पर आप लोग लिख सकते हो। ठीक है, space enough, enough space is provided. ठीक है, फिर लड़की रिप्लाई करती है j'habite à Paris means I live in Paris. फिर लड़के का इसमें भी सब्र नहीं हुआ, उसने एक और क्वेश्चन पूछा कि quel âge as-tu means how old are you या what is your age. And she says j'ai neuf ans means I am nine years old. तो इस इतने क्वेश्चन, दो क्वेश्चन पूछ के लड़के का पेट भर गया and now it's the end of the discussion. फिर आप लोगों को आगे दे रखा है फॉर्मल एंड इनफॉर्मल का डिफरेंस। देखो यहाँ पर हमने où habites-tu बोला, हमने सब्जेक्ट प्रोनाउंस प्रीवियस चैप्टर में करे थे, तो वैसे ही यहाँ पर ट्यू का हमने एंड वू का हमने डिफरेंस देखा था कि tu is used in informal and vous in formal, ठीक है, ये हमने देखा था। तो वैसे ही अगर मैं कहती हूँ ऊ आबी त्यू, तो इट मीन्स ये हमारा इनफॉर्मल वे है ask of asking where do you live. अगर मेरे को फॉर्मली पूछना है वेयर डू यू लिव, तो हम पूछेंगे केल आज अवे वू, ठीक है, means what's your age, sorry what's your age पूछने का फॉर्मल वे हमारा होगा केल आज आवे वू। अब बात करते हैं इस ऊ आबित्यू की, सॉरी मैंने स्टार्टिंग में ऊ आबित्यू बोल दिया था गलती से, दैट वाज कैल आजात्यू। तो कैल आजात्यू के अंदर त्यू है तो it means it is informal and इसको फॉर्मल करने के लिए we used a vous in it. Next हमारे पास जो दे रखा है it is the, please wait for a second, let me take the brush, yes. So next जो हमारे पास दे रखा है we will see the example of ऊ आबीत्यू, जैसे कि यहाँ पर कैलाश आत्यू का दे रखा था। तो ऊ आबीत्यू हमारा होता है इनफॉर्मल, क्योंकि त्यू यहाँ पर यूज़ है, तो इसमें हम वो ऐड कर देंगे टू मेक इट फॉर्मल, ठीक है। सो ऊ आबीत्यू इनफॉर्मल, ऊ आबीतेवू फॉर्मल, ठीक है। आई होप ये चीज़ समझ में आ गई होगी। यहाँ पर जो हमारा चैप्टर है फिनिश हो जाता है, ईजी था। जो ये नीचे हमारे पास वोकैबुलरी वर्ड्स दे रखे हैं ऑलरेडी, वैसे तो मैंने आप लोगों को हर एक वर्ड का मीनिंग बता दिया, बट स्टिल अगर किसी में डाउट रहता है तो कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारी एक्सरसाइज है, एक बार इसको ट्राई करना। फर्स्ट क्वेश्चन है you have to introduce yourself. Second question identity card, वो फर्स्ट वाले पेज से कर लेना देखकर। फिर you have to complete the sentence je m'appelle dash means my name is dash, j'habite à dash means I live here, जहाँ पर भी आप रहते हो। J'ai dash ans means I am dash years old, तो वो आप लोगों को यहाँ पर फिल करना है। Then you have to choose the correct answer, जैसे कि je m'appelle Sophie, it is the correct one, je m'appelle Sophie, this is the wrong one, ठीक है। तो स्पेलिंग के अकॉर्डिंग आप लोग देख लेना, बहुत आसान एक्सरसाइज है इसकी, जल्दी हो जाएगी। तो यहाँ पर हमारी मो पासपोर्ट ज़ीरो की जो सीरीज़ है वो फिनिश हो जाती है। आई होप हर एक चैप्टर आप लोगों को क्लियर हो गया होगा अच्छे से। एंड किसी भी चैप्टर की इस मो पासपोर्ट ज़ीरो में से किसी भी चैप्टर की आप लोगों को वीडियो चाहिए, go on my channel, on my playlist section, there you will get all the books. जितने भी मैंने बुक्स की वीडियोस बनाई है वहाँ पर आप लोगों को अरेंज फॉर्मेट में मिल जाएंगी उसकी हर एक वीडियो, ठीक है। आई होप ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। एंड लास्टली एक्सरसाइज ज़रूर सॉल्व करना, एंड ये जो हमारी असेसमेंट है ये भी ज़रूर सॉल्व करना ट्राई करने की, ताकि पूरी बुक की आप आपकी एक बार में रिवीजन हो जाए। So this is all for this video. Next video में मिलेंगे, till then take care and bye bye.